किसी किसी मेल में एक बीमारी होती है, पहले समझा समझ लो बाबू, आप फिर बाद में क्वेश्चन पूछो। किसी किसी मेल में एक बीमारी होती है, देखिए यहाँ इसको मिटा देना बाबू, इस चीज को ध्यान से समझिएगा। और यहाँ सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है लड़कों को। ये टेस्टिस है, टेस्टिस की संख्या कितनी होती है? दो। एक काट, एक भी एक निकाल देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक से भी वो उतने काम करेगा, बट स्पर्म की जो मात्रा है वो सात एम एल से घट जाएगी। ये इसका टेस्टिस है, और यहाँ पर ये कौन सी नस है? ये नस का नाम है वैस डिफरेंस। क्या है? वैस डिफरेंस, वैस डिफरेंस। और यहां से ये जुड़ा हुआ है पेनिस से, किससे जुड़ा हुआ है? पेनिस से। अब एक चीज दिक्कत समझिए कि यहीं पर होता है किडनी, यहाँ पे होता है किडनी पेट के ऊपर, और किडनी जो होती है ये पेशाब बना देती है। क्या करती है? पेशाब बना देती है। अब पेशाब की नस भी आके इसी पेनिस से जुड़ी रहती है। ले आए ससुरा, पेनिस को पेशाब भी निकालना है और स्पर्म भी निकालना है, दोनों का रास्ता अलग है। भाई साहब यहाँ से ध्यान से नहीं समझोगे ना, उड़ जाएगा दिमाग से एकदम सीधे। यहाँ देखो बबुआ, इस डायरेक्शन से क्या जा रहा है? स्पर्म जा रहा है। यहां से क्या जा रहा है? स्पर्म। और इधर से क्या जा रहा है? यूरिन, यूरिन, यूरिन जा रहा है ना। अब यहां पर एक कोई ना कोई रुकावट होनी चाहिए ना कि भैया जब स्पर्म जाए तो पेशाब को रोक दे, और जब पेशाब जाए तो स्पर्म को रोक दे, दोनों एक साथ नहीं आ सकता है यहाँ पर। तो यहाँ एक दरवाजा लगा रहता है जिसे हम लोग कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड। क्या कहते हैं? Prostate gland, prostate gland, prostate gland, समझ में आ गया कि नहीं? प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं। ये स्पर्म को रोक के रखता है पेशाब के लिए। जिसमें ये प्रोस्टेट ग्लैंड कमजोर होता है, वैसे व्यक्ति जो होते हैं जब वो कभी रात, रात में सोते हैं या कभी पंद्रह मिनट होती है मेल के अंदर में, पंद्रह मिनट में वो बना देता है। अब किसी का पंद्रह मिनट से घट जाता है तो वो भी डिसऑर्डर में जाता है, उसको भी डॉक्टर से इलाज कराना चाहिए। जो जगह जगह में सुने होंगे गुप्त रोग विशेषज्ञ, सुने होंगे ना, बाबा रहमानी, पता नहीं कौन चीज, खुरैना बाबा, ये सब गुप्त रोग। अब किसी किसी में दो ही मिनट में स्पर्म बन जाता है, तो ये एक बीमारी में आ जाती है, डिसऑर्डर होता है ये बीमारी। अब ये डॉक्टर का सेक्शन हो जाता है, टीचर से हट के अब डॉक्टर। हम लोग कौन सी दवाई का नाम जानेंगे? लिकोरिया बीमारी होती है, आगे पढ़ाएंगे। लिकोरिया एक बीमारी है, ओवर सेक्सुअल की वजह से होती है। लिकोरिया एक बीमारी होती है। सिफिलिस भी बीमारी होती है, ज्यादा सेक्स कर देने से लिकोरिया, सिफिलिस, ये सारी बीमारी हो जाती है। फिर उसमें टेस्टिस में घाव बनने लगता है, इसमें क्या बन जाता है? घाव बन जाता है। कभी कभी टेस्टिस में चोट लग जाता है ना तो ये फूल जाता है, जिसे हाइड्रोसिल नामक बीमारी कहते हैं। मेडि-, मेडिकल के वक्त में इसमें ऑपरेशन करके उसे ठीक कर दिया जाता है। हाँ वही हाइड्रोसिल का ऑपरेशन चोट लगने से इसमें हो जाता है। अरे भाई विकास, विकास जी पच्चीस बार लोल पूछ चुका है सर, किसी का एक ही टेस्टिस हो तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा रे लोल कहीं का, एगो किडनी होगा क्या होगा?